यदि आप सर्दियों के दौरान स्वादिष्ट और गर्मा-गर्म मीठा खाना पसंद करते हैं तो आपके लिए एक सरप्राइज है। आज हम एक ऐसी रेसिपी लाए हैं जो आपके वीकेंड को स्वाद से लाजवाब बना देगी, और वो है बेसन सूजी हलवा। आप सभी ने सूजी का हलवा तो ट्राई किया होगा, अब समय आ गया है आप इसे बेसन के ट्विस्ट के साथ ट्राई करें। चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Hebbars Kitchen Hindi में आप सबका स्वागत है। पैन में लेंगे एक कप बेसन, दो बड़े चम्मच सूजी और धीमी आंच पे भून लेंगे। धीमी आंच पे अच्छे से भूने, वरना हलवा में बेसन का कच्चा स्वाद रह जाएगा। अब इसमें डालेंगे आधा कप घी और धीमी आंच पे भून लेंगे। अगर आप दानेदार बेसन इस्तेमाल करते हैं तो सूजी को स्किप कर सकते हैं। ताज़ा और चिकना बेसन का इस्तेमाल करें, वरना हलवा में स्मूथ टेक्सचर नहीं आएगा। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, इसे लगातार धीमी आंच पे चलाते रहे। ये भूनते भूनते इसका रंग बदल चुका है, मिश्रण खुशबूदार हो चुका है। अब इसमें दो बड़े चम्मच दूध डालेंगे और धीमी आंच पे मिलाएंगे। ध्यान रहे, दूध रूम टेम्परेचर में होनी चाहिए। इस तरह भूनते वक्त थोड़ा दूध डालने से हलवा दानेदार बनता है। आप देख सकते हैं मिश्रण का टेक्सचर चेंज होके जालीदार बन चुका है। धीमी आंच पे अच्छे से भूने, लगातार चलाते रहे ताकि इसमें दानेदार टेक्सचर आ जाए। अब इसी टाइम पे हम इसमें आधा कप चीनी डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। इस तरह मिश्रण को चीनी के साथ भूनने से चीनी कैरामलाइज होके हलवा में बढ़िया रंग और स्वाद आता है। चीनी कैरामलाइज हो चुका है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा केसर की कलियां, चुटकी भर सैफरॉन कलर, एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर और अच्छे से मिलाएंगे। फूड कलर ऑप्शनल है, पर आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें एक कप गर्म पानी को बैच वाइज में डालेंगे और लगातार चलाते हुए मिलाएंगे। आप पानी के बदले दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पर इसके शेल्फ लाइफ कम होती है। बेसन पानी को सोख चुका है, मिश्रण गाढ़ा हो चुका है, यह अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें बचे हुए पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। जब तक पानी अच्छे से सोख नहीं लेते है तब तक लगातार धीमी आंच पे भूनते रहे। इस रेसिपी को आप बड़ी आसानी से बिना झंझट के बना सकते हैं। हलवा सॉफ्ट टेक्सचर में आ चुका है। अब दूसरी तरफ पैन में लेंगे दो बड़े चम्मच घी, इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच काजू, दो बड़े चम्मच बादाम, दो बड़े चम्मच किशमिश और धीमी आंच पे भून लेंगे। आप यहाँ पे कोई भी मेवे डाल सकते हैं।
मेवे सुनहरा हो चुके हैं। इसे हम हलवा में डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। ट्रस्ट में सूजी और बेसन का मिश्रण हलवा में बढ़िया सा स्वाद देती है। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। Instant besan halwa तैयार है। सिर्फ 15 मिनट में बिना कोई झंझट के बड़ी आसानी से इसे आप बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और रेसिपी के बारे में हमें कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।